नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है टिकम सिंग और आप सभी का बहुत बहुत स्वागत हैं आपके और हमारी यूट्यूब चैनल कंप्यूटर वर्ल्ल में दोस्तों आज किस वीडियो में हम बात करेंगे कि आप आधार यूजर के डियेंशल बहुत असानी से कैसे बना सकते हैं लेसी ने अभी हाल फिलाल में एक नए ओपशन जारे किया है आपके लिए इससे आपका कीडियेंश जिल जो है सससे 10 दिन के अंदर बन जाएगा तो दोस्तों अगार आप ये जाना चाहते हैं कि आप जो है अपना कीडियेंशल सास से 10 दिन के अंदर कैसे बनवाएं तो बस ये वीडियो लास तक देखते रहे हो, दोस्तों वीडियो पर चलने से पहले आपको बता दें कि अगर आपने भी तक हमारे चनल को सस्क्राइब नहीं क्या है, तो जब हमारा वीडियो प्ले होता है, तो वीडियो के नीचे रेड कलर का सस्क्राइब बढ़ानाता है, वहाँ पर किलिक करके हमें सस्क्राइब कर सकते हैं या फिर हमारे चैनल पर डारेक्ट आकर यहाँ पर किलिक करके हमें सस्क्राइब कर सकते हैं तो दोस्तों बिना समय गवाए आज का वीडियो शुरू करते हैं तो दोस्तों इसके लिए चलते हैं apply for new PEC slash UCL इसका मतलब होता है permanent enrollment center और इसका मतलब होता है update client light इसके लिए अगर आप apply करना चाहते हैं तो यहाँ पर click करिए तो हम यहाँ पर क्लिक कर लेते हैं जैसे हम click कर लेते हैं तो यह हमें registration.csc.gov.in पर redirect कर देता है दोस्तो इसके लिए आपकी ID यानि की digital server पर login होनी चाहिए तब ही आप यहाँ पर पहुच पाएंगे नहीं तो यहाँ पर आप से login करने के लिए बोला जाएगा तो आपको login करना पड़ेगा उसके बाद आप यहाँ पर आएंगे तो दोस्तो जैसे हम इस पर आज आते हैं तो यहाँ पर नीचे really pack registration के लिए option खुला है यहाँ पर हमें क्या करना है click कर देना है चलिए click कर लेते हैं click करने के बाद आपके सामने registration form खुलता है registration form को भरने के बाद आपको submit कर देना है registration form को भरने से पहले आपको बता देता हूँ कि आपको जो है अब आधार का काम या UCL का जो भी आप काम करना चाहते हैं वो जो है सरकारी प्रिमाइसिस में ही होगा, आप जो है अपने प्राइवेट सेंटर पे ये काम नहीं कर पाएंगे तो आप पहले ही सोच लें कि आप सरकारी संस्थान में काम कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं तभी user credential के लिए apply करें अन्य था कोई फाइदा नहीं है आपका user credential deactivate हो जाएगा अगर आप जो है सरकारी संस्थान में किसी जाकर वहाँ पर अधारकार नहीं बनाते हैं या UCL नहीं चलाते हैं तो दोस्तों यह जो है form खुल चुका है, यहाँ पर आपको simply अगर UCL के लिए registration करना है, तो UCL पर क्लिक करना है, अगर दोनों के लिए registration करना है, तो दोनों पर क्लिक करना है, उसके बाद यहाँ पर CSC ID आपके आ जाती है, यहाँ पर really name अपना भरना है, state district block, mobile number और decimal ID automatically यहाँ पर आ जाती है, UID kit and GPS available आपको दिखाना है, yes or no, उसके बाद यहाँ पर single fingerprints device आपके पास available है या नहीं, यहाँ पर yes or no करना है, government premises में आप address यहाँ पर देंगे, जहाँ पर आप बैठना चाहते हैं, यहाँ पर government premises का जो आपने वहाँ से अनुमती ली है, उसका यहाँ पर proof य supervisor certificate number है, तो उसको यहाँ पर enter करना है, उसके बाद यहाँ पर supervisor certificate proof को upload कर देना है, उसके नीचे यहाँ पर verify की detail देनी है, अगर आप केवल UCL के लिए registration करते हैं, तो यहाँ पर आपको verify की कोई जरूत नहीं है, अगर आप आधार ECMP kit के लिए पूरा registration करते हैं, तब आपको य यहाँ पर message 100 होगा registration number का, तो credential process हो जाएगा 8 से 10 दिन के अंदर, ठीक है, तो यह बहुत अच्छी सुईदा अब CSE ने start किया है, CSE वाले बहुत fast काम करने जा रहे हैं, तो दोस्तों अगर आप यह करना चाहते हैं, तो कर लीजिए, credential को लेकर बहुत सारे सवाल दें, तो य यहाँ से registration करिए, तो आपका जो है पका यह credential बन जाएगा, तो दोस्तों उमीद करते हैं कि आज का वीडियो आपको बहुत पसंद आया होगा, अगर दोस्तों वीडियो पसंद आता तो वीडियो उसको like कीजिए, सभी दोस्तों के शार्ष शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए, तब तक के लिए जैहिंग बंदे मातरा हूँ